नमस्कार दोस्तों, कुछ अफवाच चल रही है कि बांडी सिंध्रा बांध ओरफ़लो हो चुका है तो आज इसका जाय जा लेने के लिए हम बांडी सिंध्रा बांध पहुंचें आपको जानकादी देंगे कि ये बांध कितना बरा है और कितना खाली है क्या इस्तिती ये बांध की इसके बारे में आपको अफ़ित करवाएंगे अभी हम पांटी सिंत्रा बांध को देखने आएं लोग यहां पर बता रहे हैं कि बांध और फुलो हो चुका है तो बांध को हमने देखा है और हमारे साथ में राहिमल जी देवासी वरिष्ट समाझ जेवी है उन से जानेंगे राहिमल जी क्या इस्तिती ये बांध की और कितना बरा है बांध कालूराम जी कैसी हुई बारिस और क्या इस्तति है भी बंदगी तो दोस्तों ये बांद की लाइव तिशुरे आज के साम तीन बजे की है तीन बजे बांद की ये इस्तति है कुछ लोग घृण फैला रहे के बांद और फ्लो ओचुका है तो वहां पर पहुंचे थे और बांद का जाएजा लिया बांद को देखा है तो बांद की समता से ये लगवग 4-5 खित तक खाली है अभी हम आपको बांद के जो और फूलो का गेज है वहां पर आपको ले के चलेंगे और वहां से देखेंगे और जानने की कोशिस करेंगे कि बांद की क्या बांद की और कितना बांध भर चुका है और बांध की क्या इस्तिती है तो चलिए चलते हैं ये है बांधी सिंद्रा बांध के उस बांध का गेज है और ये बांध इतना भरा हुए आप देख रहे हो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो बांध इतना लगवग चार फीट का खाली है और पुरी तरह से पहली बारिस में लबालब बराए किसाना में खुशी की लहर है बांधी सिंद्रा बांध का जलगरण चेत्र 382 वर्ल किलो मीटर है और बांध की बरावक्षमता लगवग 28.79 मिलियन घन मीटर है इस बांध से 45 किलो मीटर लंबी चेत्र में एक नेर सिस्टम भैला हुआ है जहां से चिंचाई के लिए नेरे है जो यहां से फैली हुई है जिसके मादिम से चिंचाई की जाती है तो ये बांध अच्छी तरीके से अच्छी खासी इस बांध में पानी की आवक हुई है इसको लेकर किसानों के सेरे पर काफी खुशी है और लोग काफी खुशी आजाता रहा है कि पहली बारिस में ही इस प्रकार बांध भर जाना कई ने कई सभी किसानों के लिए काफ़ी उत्सुक्ता का विश्क है अभी तो प्री मांसूने मांसून आना बाकी है और जैसे ही मांसून आएगा तो बांद और-फुलो के पूरे सांसेजे और अभी साम को पुना बारिस सालू हो चुकी है तो पानी की आवक जारी रहेगी और यदि अच्छी खासी आज साम को बारिस हो जाती है तो बांध और फुलो हो सकता है और और फुलो होने के बाद में इसका पानी नदी में गिरेगा जो खानपूर, देलवाडा, बरूडी और बादर पाद्रा, दास्पा को होते हुए यह नदी का पानी है जो इस बहाव चेत्र में बहता है और इस चेत्र में रहने वाले सभी किसानों के लिए खुशी का विशे है कि यह बांध पर्थम बारिस में लबालब भर चुका है लगवक्षार्ण